आज हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों मध्य प्रदेश के सम्मान एवं पुरस्कार से संबंधित जो भी क्वेश्चन आंसर है वो पूर्व परीक्षा में पूछे गए हैं, उस पर आज हम बात करने वाले हैं, उन पर डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूँ सचिन मंसारे और आप मुझे सुन रहे हैं Youth सिविल सर्विसेस एकेडमी के ऑडियो चैनल पर। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं कि मध्य प्रदेश ने अखिल भारतीय इंदिरा गांधी पुरस्कार की स्थापना कब करी थी? तो मध्य प्रदेश ने दोस्तों अखिल भारतीय इंदिरा गांधी पुरस्कार की स्थापना जो करी थी 19 नवंबर सन उन्नीस को करी थी और ये MPPSC Pre Exams में 2003 में पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश सरकार का कौन सा पुरस्कार नहीं है? तो आपके सामने ऑप्शन दे रखे हैं कालिदास सम्मान, तुलसी सम्मान, तानसेन सम्मान और राजेंद्र पुरस्कार। तो दोस्तों राजेंद्र पुरस्कार जो है ये मध्य प्रदेश का नहीं है, जबकि कालिदास, तुलसी और तानसेन सम्मान ये सभी सम्मान मध्य प्रदेश के पुरस्कार है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश शासन द्वारा किस कला के लिए उस्ताद अलाउद्दीन खान फेलोशिप प्रदान की जाती है? तो संगीत कला के लिए दोस्तों मध्य प्रदेश शासन द्वारा उस्ताद अलाउद्दीन खान की फेलोशिप प्रदान की जाती है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में लता मंगेशकर पुरस्कार की स्थापना कब हुई? तो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि मूर्ति कला के लिए कालिदास सम्मान उन्नीस सौ बानवे में से निम्न में से किसे दिया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में मूर्ति कला में कालिदास सम्मान दोस्तों दिया गया था वेद प्रकाश यादव को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मान मध्य प्रदेश द्वारा नहीं दिया जाता? तो आपके सामने ऑप्शन है तुलसी सम्मान, कालिदास सम्मान, तानसेन सम्मान, जबकि ये दिए जाते हैं। संगीत नाटक सम्मान तो ये नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि मध्य प्रदेश शासन के प्रतिष्ठित कालिदास सम्मान से नवंबर 2012 में किसे सम्मानित किया गया था? तो अनुपम खेर को दोस्तों कालिदास सम्मान से 2012 में, नवंबर 2012 में सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के शासन द्वारा कालिदास सम्मान किस कार्य के लिए दिया जाता है? तो दोस्तों रंगकर्म, शास्त्रीय नृत्य, शास्त्रीय संगीत और इन सभी के लिए, तो इन सभी के लिए कालिदास सम्मान दिया जाता है। नेक्स्ट, तानसेन सम्मान 2014 किसे प्रदान किया गया? तो प्रभाकर कारेकर को दिया गया था। नेक्स्ट, किशोर कुमार सम्मान किस कारण दिया जाता है? तो सिनेमा के क्षेत्र में किशोर कुमार पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट, कालिदास सम्मान किस क्षेत्र में योगदान हेतु दिया जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है खेल, शांति, चिकित्सा, कला। तो कला के क्षेत्र में कालिदास सम्मान दिया जाता है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार ने उन लोगों के लिए जो महिलाओं के खिलाफ हिंसा को रोकने का कार्य करते हैं 2015 में एक नए पुरस्कार की घोषणा की थी। इस पुरस्कार का आपको नाम बताना है। तो दोस्तों अरुणा शानबाग ये पुरस्कार का नाम है। 2015 में शुरुआत किया मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किया था और उन लोगों के लिए कि जो महिलाओं के खिलाफ हिंसा को रोकने का कार्य करते हैं, 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी अरुणा शानबाग पुरस्कार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय अलंकरण समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? तो अलंकरण समारोह जो है दोस्तों, राष्ट्रीय अलंकरण समारोह भोपाल में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनजातीय लोक और पारंपरिक कलाओं में उत्कृष्टता के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा महिलाओं को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो जनजाति और लोक और पारंपरिक कलाओं में उत्कृष्ट योगदान के लिए दोस्तों देवी अहिल्याबाई होलकर नामक एक पुरस्कार है, ये दिया जाता है जनजाति यानी एसटी के लोगों को। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश को <clears throat> पर सर्वश्रेष्ठ पर्यटन पुरस्कार कब मिला? तो 2013 में मिला था। नेक्स्ट, होशंगाबाद ज़िले के ऐसे प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम बताइए जिन्होंने हिंदी साहित्य में योगदान कर 1955 में पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था। तो होशंगाबाद ज़िले का दोस्तों ऐसे एक व्यक्ति है माखनलाल चतुर्वेदी, जिनके बारे में सुना होगा, जिन्होंने चाहा नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गुथा जाऊँ, ये जो कविता लिखी थी। नेक्स्ट, नाखून पेंटिंग के लिए जाने जाना बोल सकते हैं कि नाखून जो पेंटिंग बनाई है, नाखून पेंटिंग के लिए जाना जाने वाला कलाकार जिसे एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा तीन बार सम्मानित किया गया था, वो मध्य प्रदेश का था। दोस्तों कौन था? तो वाजिद खान नाम के जो व्यक्ति है, ये पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं, नाखून पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट, व्यंग लेखन क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो शरद जोशी सम्मान है, मालगुडी डेज और ये इनकी रचनाएँ हैं। नेक्स्ट, तानसेन पुरस्कार के अंतर्गत कितनी राशि प्रदान की जाती है? 2015 में तो दोस्तों दो लाख रुपए दिए जाते थे। नेक्स्ट, उन्नीस सौ बानवे में सत्यजीत रे को भारत पुरस्कार द्वारा प्राप्त भारत रत्न पुरस्कार किस क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों फ़िल्म निर्माण के लिए उन्नीस सौ बानवे में सत्यजीत रे को भारत सरकार द्वारा भारत रत्न दिया गया था फ़िल्म निर्माण के लिए। नेक्स्ट, इनमें से कौन नोबेल पुरस्कार विजेता मध्य प्रदेश में है? तो आपके सामने ऑप्शंस है अमर्त्य सेन, सीवी रमन, अनिल काकोदकर और कैलाश सत्यार्थी। तो दोस्तों कैलाश सत्यार्थी है, इनको क्या दिया गया था? नोबेल पुरस्कार। और नेक्स्ट वैज्ञानिक की बात करें तो सीवी रमन को भी दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम टंट्या भील सम्मान मध्य प्रदेश में किसे दिया गया? तो राजाराम मौर्य को दिया गया था। 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का कुमार गंधर्व पुरस्कार किसे किससे संबंधित है? तो संगीत से संबंधित है। और कुमार गंधर्व दोस्तों ये कर्नाटक के रहने वाले थे और देवास में आके बस गए थे। नेक्स्ट, मैथिली शरण गुप्त सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हिंदी कविता में मैथिली शरण गुप्त सम्मान दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि निम्नलिखित में से किस कारण के लिए मध्य प्रदेश पर्यटन को लोनली प्लेनेट समूह की ओर से 2016 में पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो दोस्तों वन्य जीवों का संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश पर्यटन को दोस्तों लोनली प्लेनेट समूह के द्वारा ये दिया गया था, पुरस्कार दिया गया था 2016 में वन्य जीवों के संरक्षण के लिए। नेक्स्ट, महिला लोक कलाकारों को दिए जाने वाले देवी अहिल्या सम्मान में कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो दोस्तों दो लाख रुपए दिए जाते हैं। नेक्स्ट, कौन सा पुरस्कार आदिवासी या लोक तथा पारंपरिक कलाओं के सम्मान के लिए दिया जाता है? तो तुलसी सम्मान भी आदिवासी लोक कथा लोक तथा पारंपरिक कलाओं के सम्मान में दिया जाता है तुलसी सम्मान। नेक्स्ट, तानसेन पुरस्कार किस वर्ष से स्थापित किया गया था? तो 1980 से किया गया था। नेक्स्ट, इसको दोस्तों याद रखने का लॉजिक ये है कि ये तानसेन जो है सम्राट जो अकबर थे, अकबर के नौ रत्नों में से एक तानसेन थे और इनके इनके बारे में रामतनु पांडे इनका नाम था और ग्वालियर के रहने वाले हैं। तो आपको याद रखना है 1980 में इसकी स्थापना की गई थी। तो कैसे याद रखना है कि तान यानी कि सुर निकालना है तो कहाँ से, गले से, गले से याद हो जाएगा आपको कि ग्वालियर, और अच्छी तान निकाले, अच्छी मतलब अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी। नेक्स्ट, 2014 के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी का जन्म कहाँ हुआ था? तो मध्य प्रदेश के विदिशा में हुआ था। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा तुलसी सम्मान में किस क्षेत्र में उद्यमी को गौरवान्वित किया जाता है? तो लोक कला में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सरकार को उन्नीस में आगा खान पुरस्कार दिया गया, तो कहाँ पर दिया गया, किसके निर्माण के लिए दिया गया? तो दोस्तों विधानसभा भवन के निर्माण, उत्कृष्ट निर्माण के लिए मध्य प्रदेश सरकार को उन्नीस में आगा खान पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट, संगीत के क्षेत्र में युवाओं के बीच रचनात्मक को प्रोत्साहित करने के लिए उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में किस पुरस्कार की स्थापना की गई थी? तो दोस्तों कुमार गंधर्व पुरस्कार की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है कि निम्नांकित में से किस रचना ने वास्तुकला आर्किटेक्चर के लिए आगा खान पुरस्कार नहीं जीता है? तो दोस्तों अरण्य कम्युनिटी हाउसिंग इंदौर किसने जीता है? तो वल्लभ भवन भोपाल में उन्होंने जीता है। अरण्यक कम्युनिटी हाउसिंग बोर्ड, ये आपके सामने ऑप्शंस रहेंगे, विधानसभा भोपाल, स्लम नेटवर्किंग इंदौर। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा? वल्लभ भवन इंदौर भोपाल। नेक्स्ट, फिर से देखिए क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आ, मिस हो गया कि निम्नांकित में से किस रचना ने वास्तुकला आर्किटेक्चर के लिए आगा खान पुरस्कार नहीं जीता है? तो दोस्तों वल्लभ भवन जो भोपाल है इन्होंने नहीं जीता है, जबकि अरण्य कम्युनिटी हाउसिंग इंदौर उन्होंने जीता है, विधानसभा भोपाल उन्होंने जीता है, स्लम नेटवर्किंग इंदौर उन्होंने भी जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2009-10 में से कि राज्यों में से किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ यानी कि प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है? तो 2009-10 में मध्य प्रदेश ने ये पुरस्कार प्राप्त किया था।
नेक्स्ट, भारतीय काव्य के क्षेत्र में काव्य प्रतिभा का सम्मान करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में को, कौन से पुरस्कार की स्थापना की गई? तो दोस्तों कबीर सम्मान की या कबीर पुरस्कार की स्थापित किया गया था। कब किया गया? उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा दिए जाने वाला लता मंगेशकर पुरस्कार उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में सुगम संगीत के क्षेत्र में उत्कृष्टता का सम्मान उत्कृष्टता का सम्मान करने के लिए शुरू किया गया था। इसमें प्रशंस, प्रशंसा प्रमाण पत्र के साथ में कितनी राशि दी जाती है? दो लाख रुपए दिए जाते हैं। नेक्स्ट 2016 में निम्न में से किसे Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों 2016 में शिवराज सिंह चौहान को सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रसिद्ध तुलसी पुरस्कार किन क्षेत्रों में दिया जाता है? तो लोक कला के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2016-17 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कालिदास सम्मान किसे दिया गया? तो बंसी कोल को दिया गया था। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में किस वर्ष इकबाल पुरस्कार की स्थापना की गई थी? तो इकबाल पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में की गई थी। नेक्स्ट, कुमार गंधर्व पुरस्कार किस वर्ष में स्थापित हुआ था? तो उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में हुआ था। नेक्स्ट, हिंदी कवि गोपाल दास नीरज को 24 मार्च 2015 को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो नेशनल कवि प्रदीप सम्मान से गोपाल दास नीरज को 24 मार्च 2015 को पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट, सिनेमा के क्षेत्र में मध्य प्रदेश शासन का वार्षिक राष्ट्रीय सम्मान है तो क्या है दोस्तों? किशोर कुमार सम्मान। मध्य प्रदेश साहित्य परिषद का भवानी प्रसाद मिश्र पुरस्कार किसे दिया गया जाता है? तो कविता के लिए दिया जाता है। मध्य प्रदेश का तानसेन सम्मान किस लिए दिया जाता है? तो हिंदुस्तानी संगीत के लिए दिया जाता है। कालिदास सम्मान किस प्रदेश द्वारा दिया जाता है? तो मध्य प्रदेश द्वारा दिया जाता है। इकबाल पुरस्कार किसमें ज्यादा सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए दिया जाता है? तो उर्दू साहित्य के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट, भेल भोपाल के IT विभाग को किस वर्ष में मध्य प्रदेश में ई गवर्नेंस पहलों में उत्कृष्टता पुरस्कार विजेता घोषित किया गया था? तो बारह तेरह में, दो हजार बारह तेरह में भेल जो भोपाल के IT विभाग को मध्य प्रदेश ई गवर्नेंस पहलों में उत्कृष्ट योगदान के लिए विजेता घोषित किया गया था। नेक्स्ट, 2015 में पर्यटन के व्यापक विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य संघ राज्य क्षेत्र की श्रेणी में मध्य प्रदेश ने कौन सा पुरस्कार जीता था? तो पहला। नेक्स्ट, 2017 में मध्य प्रदेश शासन ने कुमार गंधर्व पुरस्कार किसको कुमार गंधर्व सम्मान या पुरस्कार से किसको सम्मानित किया था 2017 में? तो दोस्तों कपिला वेणु को 2017 में मध्य प्रदेश शासन ने कुमार गंधर्व पुरस्कार से सम्मानित किया था। नेक्स्ट, कालिदास पुरस्कार को कब स्थापित किया गया था? तो 1980 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कबीर सम्मान में पुरस्कार स्वरूप कितनी नगद राशि प्रदान की जाती है? तो बार तीन लाख रुपए दिए जाते हैं। कबीर सम्मान में पुरस्कार स्वरूप कितनी नगद राशि प्रदान की जाती है? तो तीन लाख रुपए। वर्ष उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में निम्नलिखित पुरस्कार से कौन सा स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में दोस्तों कबीर पुरस्कार का स्थापना की गई थी। किस वर्ष में कैलाश सत्यार्थी ने नोबेल शांति पुरस्कार जीता था? तो 2014 में जीता था। यूसुफई मलाला यूसुफई जो पाकिस्तान की बालिका थी, उन्होंने और कैलाश सत्यार्थी दोनों को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट, किस वर्ष में निदा फजली को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो 2013 में किया गया था। निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कालिदास पुरस्कार नहीं दिया जाता? तो दोस्तों शास्त्रीय संगीत, दृश्य कला, रंगमंच, कविता। तो कविता में कालिदास सम्मान नहीं दिया जाता। जो कालिदास सम्मान समारोह है ये उज्जैन में कालिदास एकेडमी है, वहां पर दिया जाता है। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने तानसेन सम्मान की स्थापना की थी? तो मध्य प्रदेश ने की थी। मध्य प्रदेश सरकार की ओर से सरकार की ओर से प्रसिद्ध तुलसी सम्मान को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो लोक कलाओं के लिए दिया जाता है और खासकर एस सी एस टी आदिवासी लोक परंपराओं के लिए। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार की ओर से प्रसिद्ध कालिदास सम्मान को निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें नहीं दिया जाता? तो साहित्य के क्षेत्र में नहीं दिया जाता, जबकि शास्त्रीय संगीत, थिएटर, शास्त्रीय नृत्य नृत्य इनमें दिया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने मध्य प्रदेश का लता मंगेशकर पुरस्कार 2017 जीता था? तो सोनू निगम ने जीता था। 2018 के निम्नलिखित पद्मश्री पुरस्कार विजेताओं में से कौन मध्य प्रदेश से नहीं है? तो दोस्तों शमशाद बेगम जो है 2018 में पद्मश्री पुरस्कार दिए गए थे, उनमें से नहीं है, जबकि भज्जू श्याम, बाबा योगेंद्र, मालती जोशी ये सब हमारे मध्य प्रदेश से है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश शासन द्वारा आदिवासी कला, लोक कला व पारंपरिक कलाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है तो तुलसी सम्मान है। वर्ष 2017 में मध्य प्रदेश राज्य द्वारा फिल्म से संबंधित कौन सा राष्ट्रीय पुरस्कार जीता गया था? तो सर्वाधिक फिल्म मित्रतापूर्ण राज्य, मोस्ट लिस्ट फ्रेंडली स्टेट कहा गया है मध्य प्रदेश को। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश शासन द्वारा राष्ट्रीय शरद जोशी सम्मान को आ, किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हिंदी व्यंग के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट, विजुअल आर्ट में योगदान देने के लिए वर्ष 2018 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो अंजोली इला मेनन को दोस्तों कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया था 2000, 2018 में और विजुअल आर्ट में योगदान देने के लिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पसंद आया होगा। एक नज़र हम कालिदास सम्मान और मध्य प्रदेश के जो राष्ट्रीय और राजकीय सम्मान है उनके बारे में हम डाल लेते हैं कि कालिदास सम्मान दोस्तों 1980 में इसकी स्थापना की गई थी, दो लाख रुपए दिए जाते हैं। शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य, रंगकर्म, रूपंकर कलाएं इनमें दिया जाता है। तानसेन सम्मान दोस्तों 1980 में स्थापित किया गया, दो लाख रुपए दिए जाते हैं, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के लिए दिया जाता है। और तुलसी सम्मान जो पुरुष है, पुरुष वाला जो तुलसी सम्मान पुरुष है, उनमें लोक एवं आदिवासी पारंपरिक कलाओं के क्षेत्र में दिया जाता है। उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई, दो लाख रुपए दिए जाते हैं। लता मंगेशकर सम्मान दोस्तों फ़िल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, यानी कि संगीत निर्देशन और पार्श्व गायन के लिए दिया जाता है। उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई, दो लाख रुपए मिलते हैं। जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार ये आधारभूत विज्ञान और तकनीकी विकास के लिए दिया जाता दिया जाता है, दो लाख रुपए दिए जाते हैं। उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट, अखिल भारतीय इंदिरा गांधी पुरस्कार ये समाज में विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। उन्नीस सौ पिचासी में दो लाख रुपए दिए, दिए जाते हैं। नेक्स्ट, कबीर सम्मान की बात करें कि भारतीय भाषाओं की कविता के लिए दिया जाता है। उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में इसका स्थापना हुई थी, तीन लाख रुपए दिए जाते हैं। मैथिली शरण गुप्त सम्मान दोस्तों हिंदी साहित्य में दिया जाता है। उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में इसकी स्थापना हुई, दो लाख रुपए इसमें नगद दिए जाते हैं। नेक्स्ट, इकबाल सम्मान दोस्तों उर्दू साहित्य में दिया जाता है। उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई, दो लाख रुपए दिए जाते हैं। शरद कुमार शरद जोशी सम्मान जो व्यंग्यकार है, उज्जैन के रहने वाले हैं, तो हिंदी व्यंग्य लेखन के लिए उन्नीस सौ बानवे में स्थापना की गई और दो लाख रुपए दिए जाते हैं। और कुमार गंधर्व सम्मान ये वादन यानी बजाने के लिए आयु समूह चौबीस से लगाकर पैंतालीस वर्ष के व्यक्तियों को दिया जाता है और उन्नीस सौ बानवे तिरानवे इसकी स्थापना हुई, एक लाख पच्चीस हजार रुपये मिलते हैं। महात्मा गांधी सम्मान गांधी विचार दर्शन संस्था के लिए दिया जाता है, किसी भी एनजीओ को दिया जाता है गांधी महात्मा गांधी सम्मान। उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई और दस लाख रुपए दिए जाते हैं। किशोर कुमार सम्मान जो है ये दोस्तों गीत लेखन और फ़िल्म के लिए दिया जाता है। उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई, दो लाख रुपए दिए जाते हैं और इसका जो सम्मान मनाया जाता है, समारोह मनाया जाता है, खंडवा में मनाया जाता है, क्योंकि खंडवा के रहने वाले किशोर कुमार उडले उडले करके गाना गाते हैं। नेक्स्ट, देवी अहिल्या सम्मान महिला, ये जो है लोक एवं आदिवासी पारंपरिक कलाओं के लिए दिया जाता है। उन्नीस सौ छियानवे में दो लाख रुपए दिए जाते हैं। राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी सम्मान हिंदी में प्रौद्योगिकी विकास के जो अच्छा कार्य करते हैं 2015 में दिया गया, स्थापना हुई थी, एक लाख रुपए दिए जाते हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी हिंदी पत्रकारिता के लिए दिया जाता है, 1990 में इसकी स्थापना हुई, एक लाख रुपए दिए जाते हैं। नानाजी देशमुख सम्मान दोस्तों ये भी नया आया है 2012 में, दो लाख रुपए दिए जाते हैं। सामाजिक सांस्कृतिक समरसता उत्थान, परिष्कार, आध्यात्म, परंपरा, समाज और अधिक कार्य के लिए संस्था में को भी दिया जाता है। कवि प्रदीप सम्मान मंचीय कविता के क्षेत्र में दिया जाता है, 2012 में इसकी शुरुआत हुई और दो लाख रुपए दिए जाते हैं। राजा मानसिंह तोमर सम्मान संगीत संस्कृति एवं कला संरक्षण में दिया जाता है और संस्थाओं को दिया जाता है। 2011 में इसकी शुरुआत हुई, एक लाख रुपए दिया जाता है। निर्मल निर्मल वर्मा सम्मान ये भारतीय अप्रवासी होकर विदेश में हिंदी के विकास में अमूल्य योगदान देने के लिए दिया जाता है। 2015 में इसकी शुरुआत हुई, एक लाख रुपए दिया जाता है। फादर कामिल बुल्के सम्मान ये दोस्तों विदेशी मूल के व्यक्ति के हिंदी भाषा एवं उसकी बोलियों के विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। 2015 में इसकी शुरुआत हुई, एक लाख रुपए दिए जाते हैं। गुणाकर मुले सम्मान ये हिंदी में वैज्ञानिक और तकनीकी लेखन और पाठ्य पुस्तकों के लेखन के लिए 2015 में शुरुआत किया है, एक लाख रुपए दिया जाता है। हिंदी सेवा सम्मान दोस्तों ये साहित्यकारों को दिया जाता है, एक लाख रुपए दिया जाता है। 2015 में इसकी शुरुआत हुई।